मध्यप्रदेश के ग्रिह मंत्री नरूत्तम मिश्रा ने कहा कि यूक्रेन में फसे मध्यप्रदेश के स्टूडेंट्स को एक दो दिन में भारत लाया जाएगा प्रदेश के विद्यार्थियों को यूक्रेन से लाने के प्रयास खुद मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान कर रहे हैं और इसकी मॉनीटरिंग लगातार जारी है किंद्रे सरकार ने भी इस सम्मंद में एडवाइजरी जारी कर दी है आपको बता दे कि मद्यप्रदेश के लगभग 60 चात्र ऐसे हैं जो यूक्रेन में पढ़ाई कर रहे थे और अभी वहां की युद्धी की आशंकाओं के बीज ये चात्र फसे हुए हैं पूरे भारत के 20,000 से जादा चात्र यूक्रेन में फसे हैं जिनमें डर बढ़ता जा रहा है युद्धी की संभावनाव के बीच वालगातार भारत सरकार से उन्हें भारत वापस लाने की मांग कर रहे हैं पर भारत सरकार अब आक्शन ले रही है और जल्द ही उन्हें वापस लाया जाएगा इस बीच ग्रेह मंत्री नरूतम मिश्रा का बयान कि फसे हुए स्टूडेंट्स को एक दो दिन में भारत वापस लाया जाएगा बहुत गंबीर विश्रा की और आपने ध्यान आकर्सित किया है मैं ये बात केदर सरकार के दोरा भी संबन में एडवाईजरी जारी कर दी गई है हवाई आजों की व्यवस्ता प्लेन की व्यवस्ता उन छात्रों को लाने की की गई है सभी सकुसल हैं रहें दो ये भी चिंता की जा रही है और 20 या 23 तारिक तक कि ये सभी लोग घर वापिस आ जाएं ऐसी चिंता राजी सरकार जी भी कर रही है मुक्ष मंत्री जी स्वयं भी इस पर द्याद दे रहे हैं और केंद्री सरकार, प्रण मंत्री जी सभी उसके लिए चिंते थे